लोग सबाद चुनाव की पहले राहूल गांदी जी जब कह रहे थे कि हम खटा कट 15,000 रुपे हर मैने हर मैला के अकाउंट पी डालेंगे तब कॉंग्रेस के निता कुछ नहीं पोले और जब अब महायुती सरकार ने अपना बहुजन हिताय बहुजन सुखाय बचेट पेश क के ऐसी प्रतिक्रिया आज अरुन सावन इनकी द्वाराती कई है दो हजार चोबीस पचीस के लिए महायुती सरकार ने याने आदर्निय मुख्यमंत्री एकनात राउजी शिंदे और दोनों हमारे उपमुख्यमंत्री आदर्निय देवेंद्रा फढण विश जी और आदर्न की जो पिच्ड़ी जाती है उनके लिए काफी अच्छे फाइदे मिलेंगे ऐसी योजनाएं उसमें लाभू किये लेकिन इतनी अच्छी योजनाएं लाभू कि है कि विरोधी पक्षर जो हमारा महाराश्रा को है उनको उसी समय से जुलाव चुरू है वो आज तक रुक नह गया अगर इसमें गवर्मेंट हमारी सक्सेस होती तो इनके लिए मूँ दिखाना भी मुश्किर हो जाएगा इसलिए इनके सारे नेता फिर उसमें उद्दव ठाकरे जी हो वडटी वार हो नाना पटोले जी हो या संजे राउत हो या अदित्य ठाकरे हो हर नेता बयानबाजी में लगा है वो भी गलत बयानबाजी कि ये सब कुछ होने वाला नहीं है लेकिन इनी के पांगरेस के मुख्य नेता आधरनीय राहूल गांदी जी ने जब कहा था लोकसवा इलेक्शन के पहले कि अगर हमारी सरकार जीत कर आती है तो हम ठकाटक ठकाटक जाएंगे लेकिन ऐसा हुआ नहीं क्योंकि जनता ने उन्हें सत्ता पर बैटने से नामंजूर किया जनता ने अधरनीय नरेंद्र मोधी जी को प्रदान मंत्री के रूप में स्विकारा भले हमारी सीटे कम हुई लेकिन सत्ता में तो जनता ने हमें बिटाया है उसी प्रका स्तापन करने के लिए जो उनका मैंडेट है वो दिया है अगर अभी इनके मंद में डर क्या है अगर हमारी महायूती सरकार यह जो भोशना है हमने अभी कि है उसमें हम सफन हो जाते है आगले हबते से तो इनको मुह धिकाना भी मुश्किर हो जाएगा इसलिए हर आये दिन हो बयान बाजी कर रहे को कुछ नेता इनकी चदर फट गई और खायराज बाटने लगे लेकिन वो चदर वगर किसकी फट गई है किसकी फट गई है वो पूरी जनता जानती है और हमें पुरा विश्वा से महाराश्ट्रा की जनता आदरनीय मुख्यमंत्री एकनाज जी शि हमारा एक अभ्यास है उस अभ्यास को परिपूर्ण करके हमने यहां पर डिकलर किया इसके लिए जो पैसा लगने वाला है वो पैसे का इंतजाम भी हमारी सरकार ने करके रखा है यह जुटा प्रचार कर रहे कि इस राज्य के ऊपर इतना करोड़ों लाकों रुपयों का ल देना है और आगे आने वाले विधान सवा में अधर नियों एकनाज जी के शेद्नेत्रुद्व में इसी सरकार को जून कर दिना है और हमारी सरकार का जो उद्दिष्ट है कि हम आगे आने वाले सालों में इस महाराश्टर को अग्रेसर बनाने वाले नंबर मन पर लाने वा यही में आप सबी को कहूंगा जाहिन जाहिन जाहिना रश्टा